कैंसर बड़ी लाइलाज बिमारी है, किसी को बख्षती नहीं है कई बारी तो ऐसे होता है कि बिमारी का पता ही नहीं चल पाता या टाइम पर पता नहीं चलता कई बार कैंसर जैसी बिमारी को मशीन भी पकड़ने में भूल जाती है या देरी कर जाती है कई बार लापरवाही कैंसर मरीजों पर इतना भारी पड़ता है कि वो बेमौत मारे जाते हैं लेकिन अब ऐसा नहीं होगा बिमारी को पकड़ने के लिए एक खास एक्यूमेंट आ गया है लेकिन ये कैसा एक्यूमेंट है, कैसे पकड़ेगा इन तमाम चीजों को देखने के लिए हमें ये रिपोर्ट देखनी पड़ेगी और रिपोर्ट से ही आपको पता चलेगा कि ये फाइदे का सौधा है ये नहीं कैंसर कितना घातक है, उससे कहीं घातक होता है वक्त पर कैंसर का पता ना लगा पाना एक स्टेज से दूसरी और दूसरी से फिर आखरी स्टेज कैंसर कैसे पहुंच जाता है, मरीजों को ये पता ही नहीं चलता बिमारी को कई बार मशीने भी नहीं पकड़ पाती और मरीज बेमौत मारे जाते हैं अब दर की यही तस्वीर बदलने वाली है डॉक्टरों, वेगयानिकों और शोध करताओं ने एक आर्टिफिशल इंटेलिजेंस मॉडल बना लिया है जो कैंसर की सटीक पहचान कर सकता है वो भी पहली ही स्टेज पर ब्रिटिश अकवार दा गार्डियन में चपी रिपोर्ट कहती है कि AI मशीन जट से रिजल्ट बता देगी AI मशीन कैंसर को तेजी से डाइगनोसिज करेगी AI मॉडल 0.87 के AUC के साथ कैंसर के हर नॉड्यूल के जोखिम की पहचान कर सकता है रेडियो मिक्स का इस्तेमाल कर AI एलगोदर्म विक्सित करने के लिए टीम ने बड़े फेफ़णों के पिंड़ वाले लगभग 500 रोगियों के सिटी स्कैन का उप्योग किया AI बड़े फेफ़णों और छाती के कैंसर की स्टीक पहचान करने में काम्याब रही AI का ये मॉडल कैंसर पीडितों के लिए बरदान साबित हो सकता है दुनिया भर में कैंसर मौत की एक बड़ी वज़ा है WHO की रिपोर्ट बताती है कि कैंसर से दुनिया भर में हर साल एक करोड लोगों की मौत होती है हलांकि कई लोगों की जान बचाई जा सकती है अगर बिमारी का सही वक्त पर पता चल जाए अब ये काम AI उपकरण करेगा जिसे Royal Masden NHS Foundation Trust Institute of Cancer Research London ने डिजाइन किया है यानि विज्ञान और तक्नीक का नया प्रयोग कैंसर मरीजों के लिए बरदान बनने जा रहा है जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर ढाई पर आए बपीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहू पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर ABP News आपको रखे आगे